ये स्वर्ग और नर्क आपके अकॉर्डिंग क्या है? क्या ये इसी धरती पर है या इस धरती के परे की बात है?
दोनों चीज़ है। आपने कर्म अच्छी नहीं की, आपको उसका भुगतान या भुगतना पड़ता है। आप जब एक होटल में जाते हो, रेस्टोरेंट में जाते हो, तो आपको पे करना पड़ेगा एट एनी कॉस्ट। आपने जो खाया है आपको उसको बिल देना पड़ेगा, चुकाना पड़ेगा। वो इस दुनिया में भी होता है। लेकिन कर्म का जो सर्कल है ना, जो श्री कृष्ण Bhagwat Gita में अठारह अध्याय में यही सिखाया है, तब जाके जब कृष्ण समझा रहे तब अठारहवें अध्याय में अर्जुन कह रहा कि हाँ अब संशय, अब मेरी जो संशय है वो खत्म हो गई। तो कर्म को समझना इतना आसान नहीं है। जैसे बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये नरक स्वर्ग जो होता है ना, ये डराने के लिए है। लेकिन मैं उन्हीं लोगों से पूछती हूँ कि हम जिस देश में रहते हैं उस देश का अपना एक संविधान होता है, यहाँ एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है, कुछ लॉज बनाए हैं, कुछ रूल्स हैं। अगर आप उन रूल्स को तोड़ते हो तो उसके अगेंस्ट आपके लिए एक दंड होता है, इतनी धारा है, ये जेल है, ये इतना आपको इतने दिन जेल में रहना पड़ेगा। तो अगर एक राष्ट्र जो है, एक देश जो है, अगर वो बिना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं चल सकता, तो इतना बड़ा जो नेचर है इसमें भी कोई ना कोई तो संविधान होगा, कोई ना कोई दंड व्यवस्था होगी। तो वो जो दंड व्यवस्था है उसको हमने नरक और स्वर्ग का नाम दे दिया है कि अगर आप रूल्स तोड़ते हो तो आप नरक जाओगे, और अगर आप सही रास्ते पे चलते हो, अपने नियमों को सही नागरिकता जैसे नागरिक सही काम करता है वैसे ही आप स्वर्ग जा सकते हो। बात रही कि क्या ये सचमुच होते हैं, बिल्कुल होते हैं। अगर हम अपने शास्त्रों की बात करें, Shrimad Bhaagvat की मैं प्रवक्ता हूँ, भागवत में स्पेशली 28 प्रकार के नरकों का वर्णन है, स्वर्ग का वर्णन है। गरुड़ पुराण पूरा जो है वो इसी उससे दिया गया है कि आप कैसे जीवन के बाद क्या होता है। पर दिक्कत क्या है कि जब हमें इन चीज़ों को सुनाया जाता, बताया जाता, तो हम उन पे फोकस नहीं करते। जैसे आज भी भारत में परंपरा है, किसी की मृत्यु होती है तो घर में गरुड़ पुराण का पाठ होता है, लेकिन उसको कोई ध्यान से नहीं सुनता।
हम्म।
सब आराम से पीछे बैठे सोए होते हैं, अकेले पंडित जी गला फाड़ फाड़ के वो मंत्र बोलते रहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि जो गया ये टेम्परेरी है, मैं तो परमानेंट हूँ, मेरा तो ये कुछ होना जाना नहीं। लेकिन वो इसलिए सुनाया जा रहा है कि सीखो आप, इसको सुनो आप, पढ़ो आप कि कर्म का कितना बड़ा सिद्धांत है, वो घूम करके आपके पास आएगा। तो मुझे लगता है कि इसमें कभी भी, और ख़ास के आज के यूथ को कभी नहीं सोचना चाहिए कि ये बनी बनाई बातें हैं। ये दंड व्यवस्था है, जैसे एक देश की होती है, जैसे एक राज्य की होती है, वैसे प्रकृति की दंड व्यवस्था का नाम नर्क और स्वर्ग है।